मेरे साथ रंजीत रंजन है जो संसत भवन में महंगाई को लेकर विरोज परदसन करें इनके हाथ में बैनर्स भी है कि पेट्रॉल डिजल के दाम रोज बर रहे हैं सिलिंडर्स के दाम रोज बर रहे हैं ये लोग लगातार प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं रंजीत रंजन जी आ आज पाजिनेस अनाज में पड़ा है रसोी में पड़ा है रसोई के बजट्व परड़ा है हम लोग इस महंगाये के खिलाब रखास्के खिलाब है और जिस ताना शाह से यह रूत को चलाना चाहते हैं यह चाह wybर है कि कि नाम का भी ना हो सदन में, हम उन्सब के खिला वर यहा वोट करतो है अग्याचे लत्साइब नुज दिखने इना प्याप्य इने कि अगाचिछ लत्स फिंट इस वहाप्ट प्याचेब करते हैं धुब कुछ अग्याच लेवा बयाद प्यागिति पेया कि अग्या त्रफ एंग स्थूर मेटीश इम्याचेब we continue to fight for the people and we will ensure that this government is oozed अपने अच्छी तरह से बताए तो हम निर्मला सितारमन का विश्च करते हैं कि जल्दी ठीक हो पर इतने दिन मुझे नहीं लगता कि किसी को भी लगे हैं पर ठीक है अगर वो बिमार है नहीं आ सकती है तो आल्टरनेटिव होगा ना M.O.S. को बुलाएंगे ना प्रदान मंत्री आएंगे ना R.B.I. के अब भाशन तो आप दे रहे थे तो अभी महंगाई पे बोलने में मुझे साब का क्या जा रहा है आप भाशन तो दे रहे हैं बाहर तो आपके सारे मंत्री बोल रहे हैं आप ने तो वो कोरम ही खतम कर दिया है Finance Minister Railway के बारे बोलता है Railway Finance के बारे बोलता है प्रदान मंत्री बजट के बारे में बोलता है तो आईये ना हम तो सिर्फ क्या रहे हैं कि ये GST वापस के लिए आप क्या करेंगे आप चर्चा कप कर आएंगे इतो ना तु आप कह सकते हैं ना आके तो प्रदान मंत्री का हम इंतजार कर रहे हैं ना किसीतार wrestronic का ये कॉंगरेस की महिला सांसदों का एक तरह पलग परदर्शन था जिसमें जो सांसद निलंबित किये गए हैं उनको लेकर विरोध परदर्सन था और महंगाई के खिलाफ था जहां तक कॉंग्रेस के प्रोटेस्ट था सवाल है लगातार ये लोग मांग कर रहे हैं कि ठीक है अगर निर्मला सतारवन बिमार हैं फिर प्रधान मंत्री जो हर मुद्दे पर बोलते हैं खिला है